नंबर हम लोग सेकेंड शुरू करने जा रहे हैं। कह रहा है कि इन फिगर 6.40, यही है आपका फिगर, एंगल x बराबर 62 डिग्री यहाँ लिखा हुआ है। फिर लिखा है एक्स वाई जेड, यहाँ पे एक्स वाई जेड यानी पूरा पूरा कंप्लीट एंगल, ये पूरा जो है वो दिया गया है आपको 54 डिग्री कंप्लीट है। फिर आगे बोला कि Y O and Z O are bisectors of angle X Y Z and X Z Y respectively, मतलब वाई ओ हुआ होगा बाइसेक्टर किसका, एक्स वाई जेड का। तो पहले एक्स वाई जेड देखते हैं, एक्स वाई जेड है और ये वाई ओ है, मतलब ये बाइसेक्टर है, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होगा। तो एक बात बताओ कि अगर पूरा 54 डिग्री है तो आधा तो करना पड़ेगा आपको, क्योंकि बराबर बराबर है। तो 54 का आधा कितना हो जाएगा, 27 डिग्री होगा, बोलिए। तो ऊपर वाला एंगल और नीचे वाला एंगल जो होगा वो 27 27 डिग्री का हो जाएगा, 27 डिग्री 27 डिग्री। अब इधर आते हैं, फिर आगे बोला है कि Z O are bisector of, अगला क्या था, एक्स वाई जेड। तो जेड ओ कौन है, ये है। तो जेड ओ किसका बाइसेक्टर है आपका, एक्स जेड वाई का। मतलब ये एंगल आप मानते हो एक्स, तो ये भी एंगल हो जाएगा एक्स। तो बोल रहा है कि find the value of O Z Y. O Z Y कहाँ है, ओ यहाँ है, जेड यहाँ है, वाई यहाँ है, मतलब इस एंगल को फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है, नीचे वाला। तो ये निकालो चाहे ये निकालो, बात एक ही है। फिर एंड वाई ओ जेड, तो वाई ओ जेड कौन है, वाई ओ जेड कौन है, वाई यहाँ है, ओ यहाँ है, जेड यहाँ है, मतलब इस एंगल की बात हो रही है, यानी कि एंगल ओ निकालने की बात हो रही है। तो निकल जाएगा ना आराम से। कैसे, देखो अगर हम पूरा कंप्लीट एंगल ट्रायंगल को कंसीडर करें एक्स वाई जेड को, इन ट्रायंगल एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड अगर पूरा कंप्लीट एंगल लिया जाए तो हम ये बोल सकते हैं कि 62 डिग्री आप प्लस 54 डिग्री और प्लस 2x 2x angle 2x, ये मिलके 180 डिग्री होगा। बोलो क्या काहे होगा, तो sum of angle of triangle, sum of angle of triangle. क्यों 54 डिग्री लिए, क्योंकि 54 पूरा था, तो ये 54 और ये 62 और ये पूरा एंगल x और x मिलके हो गया 2x, तो ये x, ये पूरा और ये पूरा मिलके 180 डिग्री बनाएगा।
अब जो है हमारा 62 और 54 जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो 4 2 6 और 6 और 5 11, 116 degree plus 2 of angle x equal to 180 degree. तो यहाँ से 116 को बराबर को उधर भेजो तो घटेगा, तो 2 ऑफ एंगल एक्स बराबर कितना हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस 116 डिग्री। अब घटा दीजिए पहले तो 10 में से 6 गया 4, ये हो गया 7 में से 1 गया 6 और 1 में से 1 गया 0। तो एंगल एक्स का वैल्यू हो जाएगा, इसका डिवाइड में हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा कितना, 32 डिग्री। तो इस तरह से हमें पता चला कि एंगल एक्स जो था वो 32 डिग्री था और दोनों एक्स तो बराबर ही है, ये दोनों है ना। तो इसका मतलब हमारा जो एक एंगल पूछ रहा था वो निकल चुका है, नीचे वाला एंगल हमसे पूछ रहा था। अब बताओ कि now in triangle OYZ, OYZ में हम क्या कहेंगे कि एंगल O plus 27 degree, क्योंकि बाइसेक्टर था हमारा, तो ये अगर पूरा 54 डिग्री है तो आधा 27 होगा, और प्लस ये जो एंगल x है वो, ठीक है, कितना हो जाएगा आपका 180 डिग्री। फिर से, क्योंकि ट्रायंगल ये भी तो बना रहा है एक, OYZ भी तो बना रहा है, है ना। तो sum of angle of triangle, sum of angle of triangle, इससे हम लिख दिए। अब एंगल O निकालना है, वो रहने देंगे। एंगल 27 हमको पता है ही, उसमें दिक्कत है नहीं। और एंगल x का वैल्यू अभी अभी आया हुआ है कितना, 32 डिग्री, तो यहाँ 32 डिग्री लिख देंगे और तीनों मिला के हो जाएगा 180 डिग्री। तो अब बताओ कि एंगल O अब प्लस 7 आ 2 9 हो गया और 3 और 2 5 हो गया, बराबर 180 डिग्री। तो यहाँ से एंगल O का वैल्यू कितना आ गया, 180 डिग्री में से सबसे पहले क्या करो ना कि 60 डिग्री घटा लो, 59 डिग्री घटाना है ना, तुम 60 घटा लो, तो 60 घटाओगे तो कितना मिलेगा, 120। अब 60 घटाना नहीं था तो एक जोड़ दो, 121 डिग्री हो जाएगा। तो समझ में आया? तो फाइनल आंसर में हमसे जो पूछा है, जैसे OZY पूछा है, तो एंगल OZY क्या था, फिगर देख लो, O यहाँ था, Z यहाँ था, Y यहाँ था, तो वो X है और उसका वैल्यू आया है 32 डिग्री। फिर एक पूछा था एंगल O, यानी कि आपसे पूछा था YOZ, तो आप ये लिख लो YOZ बराबर अभी अभी कितना आया है 121 डिग्री, है ना। अब फाइनल आंसर में उसको लिख दीजिएगा। समझ में आ गया?